हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे YouTube channel A class videos channel में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अभी हम लोग देखने वाले हैं 12th class Hindi का टॉप क्वेश्चन आंसर जो 2020 फाइनल bord exam के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। हम इसमें जितने भी क्वेश्चन बता रहे हैं फ्रेंड्स, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप अच्छे से तैयारी कीजिएगा, आपका Exam काफ़ी नज़दीक आ गया है। ओके, और आपको geography, पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन सभी का लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप जा करके उनसे वीडियोज़ को देख सकते हैं। और हम जितने भी हिंदी में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए फ्रेंड्स, अगर आप सभी क्वेश्चन को अच्छे से याद कर लेते हैं तो Exam में एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेंगे। ओके, तो चलिए क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला फ्रेंड्स, भूषण की कविता है। तो भूषण की जो कविता है वो है ऑप्शन नंबर ए कवित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमल का पर्यायवाची शब्द है। तो कमल का जो पर्यायवाची शब्द होगा फ्रेंड्स वो होगा ऑप्शन नंबर ए सरोज। अगला क्वेश्चन है, चतुर्भुज कौन सा समास है? तो चतुर्भुज जो समास है फ्रेंड्स वो है ऑप्शन नंबर बी बहुव्रीहि समास। अगला क्वेश्चन है, मलिक मोहम्मद जायसी कैसे कवि हैं? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए प्रेम मार्गी। अगला क्वेश्चन है, भगत सिंह के पिता और चाचा किसके सहयोगी थे? तो ऑप्शन ए है चंद्रशेखर आजाद, ऑप्शन बी है अब बटुकेश्वर दत्त और ऑप्शन नंबर सी है फ्रेंड्स लाला लाजपत राय और ऑप्शन नंबर डी है सुखदेव। इसका जो सही आंसर है वो है option number C Lala Lajpat Rai का। अगला क्वेश्चन है, कायर का विलोम शब्द है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी शक्तिशाली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीनी मार कौन सा समास है? तो ऑप्शन ए है बहुव्रीहि समास, ऑप्शन बी है कर्म धारे समास, ऑप्शन नंबर सी है फ्रेंड्स तत्पुरुष समास और ऑप्शन नंबर डी है द्विगु समास। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी तत्पुरुष समास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुंदर का पर्यायवाची शब्द है। तो सुंदर का जो पर्यायवाची शब्द होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी मनोहर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजेंद्र का संधि विच्छेद है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए राज जोड़ इंद्र। अगला क्वेश्चन है, जो बहुत बोलता है उसे एक शब्द में कहा जाता है। तो जो बहुत बोलता है उसे एक शब्द में जो कहा जाता है फ्रेंड्स वो कहा जाता है ऑप्शन नंबर ए वाचाल। अगला क्वेश्चन है, आजन्म कौन सा समास है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ओके, यहाँ पे ऑप्शन ए है अव्ययी भाव समास, ऑप्शन बी है तत्पुरुष समास, ऑप्शन नंबर सी है कम कर्मधारय समास और ऑप्शन नंबर डी है फ्रेंड्स द्विगु समास। इसका जो सही आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, सिपाही की माँ निम्नांकित में से कौन है? तो ऑप्शन ए है चुन्नू, ऑप्शन बी है friends Vishni, option number C है किसनी और ऑप्शन नंबर डी है मुन्नी। तो इसका जो सही आंसर है वो है option number B Vishni. Next question है, तिरछी के रचनाकार हैं। तो तिरछी के जो रचनाकार हैं वो है ऑप्शन नंबर डी उदय प्रकाश। अगला क्वेश्चन है, चक्रपाणि कौन सा समास है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी तत्पुरुष समास। अगला क्वेश्चन है, प्रतिनिधि में कौन सा उपसर्ग है? तो ऑप्शन ए है प्रति, ऑप्शन बी है प्रति, ऑप्शन नंबर सी है फ्रेंड्स प्रेत और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए प्रति। अगला क्वेश्चन है, हाथ पैर कौन सा समास है? तो इसका जो सही आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दाने दाने को तरसना मुहावरे का अर्थ है। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए भूखमरी की स्थिति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फणीश्वर नाथ रेणु की रचना है। तो ऑप्शन ए है मेला आंचल, ऑप्शन बी है गोदान, ऑप्शन नंबर सी है शेखर एवं जीवनी और ऑप्शन नंबर डी है शारदिया। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए मेला आंचल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आस्तिक का विपरीतार्थक शब्द है। तो आस्तिक का जो विपरीतार्थक शब्द है फ्रेंड्स वो है ऑप्शन नंबर बी नास्तिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रघुवीर सहाय ने किस विषय से एम ए किया? तो ऑप्शन है हिंदी, ऑप्शन बी है अंग्रेजी, ऑप्शन सी है इतिहास और ऑप्शन नंबर डी है भूगोल। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी अंग्रेजी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कवि का मूल नाम वेदनाथ मिश्र है? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी नागार्जुन का। अगला क्वेश्चन है, छात्रों के रहने का स्थान कहलाता है। तो ऑप्शन ए है छात्रावास, ऑप्शन बी है महाविद्यालय, ऑप्शन नंबर सी है विद्यालय और ऑप्शन नंबर डी है कोचिंग। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए छात्रावास। अगला क्वेश्चन है, किस रचनाकार की पंक्तियां है नारी स्वपन है, नारी सुगंध है, नारी पुरुष की बाह पर झूलती हुई जूही की माला है? इसका जो सही आंसर है वो है option number D Ramdhari Singh Dinkar. अगला क्वेश्चन है, तपोबल का संधि विच्छेद है। इसका जो संधि विच्छेद है फ्रेंड्स वो है ऑप्शन नंबर ए तप जोड़ बल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपवन में कौन सा उपसर्ग है? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी उप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेमचंद की रचना है। तो प्रेमचंद्र की जो रचना है फ्रेंड्स वो है ऑप्शन नंबर बी पूस की रात। अगला क्वेश्चन है, सब्ज बाग दिखाना मुहावरे का अर्थ है। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए झूठ बोलकर ठगना। अगला क्वेश्चन है, तुलसीदास कैसे कवि माने जाते हैं? तो तुलसीदास जो माने जाते हैं फ्रेंड्स वो माने जाते हैं ऑप्शन नंबर सी अलगाववादी कवि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वो सदा नीरा के लेखक हैं। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, ओ सदा नीरा शीर्षक का संबंध किस विद्या से है? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी निबंध सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहां पहुंचाना कठिन है कहलाता है। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए दुर्गम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाशित में कौन सा प्रत्यय है? तो ऑप्शन ए है इत, ऑप्शन बी है इत, ऑप्शन नंबर सी है फ्रेंड्स शीत और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए इत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाक काटना मुहावरे का अर्थ है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए अपमानित होना। अगला क्वेश्चन है, बातचीत निबंध के निबंधकार कौन है? यहाँ पे क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बातचीत निबंध के निबंधकार कौन है? तो ऑप्शन ए है मोहन राकेश, ऑप्शन बी है Jayaprakash Narayan, option number C है फ्रेंड्स बालकृष्ण भट्ट और ऑप्शन नंबर डी है भगत सिंह। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी बाल कृष्ण भट्ट। अगला क्वेश्चन है, सज्जन का संधि विच्छेद है। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए सज जोड़ जन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिसने यश प्राप्त किया है उसे एक शब्द में कहा जाता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यशस्वी। अगला क्वेश्चन है, पुत्र वियोग में माँ माँ ने किसके भय से अपने लाल को गोद से नहीं उतारा था? तो ऑप्शन ए है मिट्टी लगने के भय से, ऑप्शन बी है कीड़ों के भय से, ऑप्शन नंबर सी है फ्रेंड्स ठंड के भय से और ऑप्शन नंबर डी है गिरने के भय से। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी ठंड के भय से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़पन में कौन सा प्रत्यय है? तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सदाचार का संधि विच्छेद है। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी सत्य जोड़ आचार। अगला क्वेश्चन है, कौन सी कहानी चंद्रशेखर शर्मा गुलेरी की नहीं है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी तिरछी, सॉरी फ्रेंड्स तिरिछ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीलांबर कौन सा समास है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ये कर्मधारय समास। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन से कवि निरक्षर थे? तो ऑप्शन ए है कबीरदास, ऑप्शन बी है Sumitra Nandan Pant, option number C है विद्यापति और ऑप्शन नंबर डी है फ्रेंड्स नागा अर्जुन। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए कबीरदास। अगला क्वेश्चन है, महेश का संधि विच्छेद है। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी महाजोड़ इस। अगला क्वेश्चन है, गाल बजाना मुहावरे का अर्थ है। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए डींग हाँकना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीरा ने अपना प्रियतम किसे माना है? तो ऑप्शन ए है राम को, ऑप्शन बी है फ्रेंड्स कृष्ण को, ऑप्शन नंबर सी है शिव को और ऑप्शन नंबर डी है बलराम को। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सुभद्रा कुमारी चौहान की कविता है। तो सुभद्रा कुमारी चौहान की जो कविता है वो है ऑप्शन नंबर ये पुत्र वियोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह स्थान जहां सेना रहती है कहलाता है। तो ऑप्शन ए है फौजशाला, ऑप्शन बी है छावनी, ऑप्शन नंबर सी है एल ओ सी और ऑप्शन नंबर डी है बंकर। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, कमल नयन कौन सा समास है? तो इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है ऑप्शन नंबर डी अव्ययीभाव समास। अगला क्वेश्चन है, आलसी का विलोम है। तो ऑप्शन ए है तेजस्वी, ऑप्शन बी है विनम्र, ऑप्शन सी है परिश्रमी और ऑप्शन नंबर डी है उद्यमी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी परिश्रमी। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिनायक शीर्षक कविता के कवि हैं। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय।